हाय दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे pregnancy को रोकने वाली टेबलेट्स के बारे में, यानी कि गर्भ निरोधक टेबलेट्स के बारे में। कौन कौन सी टेबलेट्स को pregnancy को रोकने के लिए दिया जाता है और क्या use होते हैं, क्या डोज होती है, क्या साल्ट कॉम्पोजिशन होता है, क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं। तो आज इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देंगे। तो दोस्तों वीडियो में बने रहें, वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। मेडिसिन से रिलेटेड वीडियोज़ हमारे चैनल पर आपको देखने को मिलती हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं Mtp kit के बारे में। इसके साल्ट कॉम्पोजिशन की बात करें तो इसके अंदर मिफेपेरिस्टोन और मीजोपेरिस्टोल होता है। इसके use की बात करें तो इस किट को एबॉर्शन में दिया जाता है, यानी कि एबॉर्शन की कंडीशन हो जाती है जिसमें कि बच्चा खराब हो जाता है महिलाओं का पेट में, तो उसको सफाई के लिए इस टेबलेट को दिया जाता है। और अनवांटेड pregnancy, अनचाहा गर्भधारण के लिए भी इस टेबलेट का use करते हैं। अब बात करते हैं इसके डोज के बारे में, इस टेबलेट को किस प्रकार से लिया जाता है। तो इस टेबलेट को महिलाओं को पहली बड़ी वाली गोली को खाना खाने के बाद लेनी होती है और उसके बाद अब बारह घंटों के बाद दो नंबर की गोली को लेना होता है, उसके एक घंटे बाद तीन नंबर की गोली को लेना होता है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं। और उसके चौबीस घंटों के बाद चौथी गोली को लेना होता है, चौथे नंबर की होती है, और उसके एक घंटे बाद पांचवी गोली को लेना होता है। इस प्रकार से इसकी डोज होती है। इस प्रकार से इस टेबलेट को लिया जाता है। इसी प्रकार से नेक्स्ट टेबलेट आती है हमारी अनवांटेड किट टैबलेट। यह मैनकाइंड कंपनी द्वारा बनाई जाती है। इसके ड्रग के नेम की बात करें तो इसके अंदर भी मिफेपेरिस्टोन और मीजोपेरिस्टोल होता है। इसके use की बात करें तो इस पर इसी प्रकार से इसका use भी अबॉर्शन में किया जाता है और अनवांटेड pregnancy में इसका use किया जाता है। इस प्रकार से इस टेबलेट को दिया जाता है। ये अनवांटेड किट के नाम से मार्केट में मिल जाती है। इस टेबलेट की डोज की बात करें तो इस टेबलेट को भी इसी प्रकार से लिया जाता है। एक टेबलेट पहली बड़ी वाली गोली को खाना खाने के बाद लिया जाता है, उसके 12 घंटों के बाद दूसरी गोली को लिया जाता है और उसके 12 घंटे के उसके एक घंटे बाद तीसरी गोली को लिया जाता है और उसके 24 घंटों के बाद चौथी गोली को लिया जाता है और उसके एक घंटे बाद पांचवी गोली को लिया जाता है। इस प्रकार से इसका इसकी डोज होती है। इस प्रकार से इस टेबलेट को लिया जाता है। नेक्स्ट टेबलेट की बात करते हैं एम्पिल। इसका ड्रग नेम की बात करें तो इसके अंदर लियोनोर्जेस्ट्रेल होता है। इसके use की बात करें तो इसको अनप्रोटेक्टेड सेक्स यानी असुरक्षित संबंध के लिए इस टेबलेट का use करते हैं। और इसके डोज की बात करें तो यानी कि इसकी एक टेबलेट को असुरक्षित संबंध के बाद एक गोली को लिया जाता है। इसकी इस प्रकार से इसकी डोज होती है। This tablet should be taken before twenty seventy two hours, यानी कि इस गोली को बहत्तर घंटों के पहले लेना होता है। इस टेबलेट को लेने से कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं, जैसा कि नोजिया हो सकता है, वोमिटिंग हो सकती है, फैटिग यानी थकावट हो सकती है, स्टमक स्टमक पेन हो सकता है या फिर हेडेक हो सकता है। यही इस प्रकार से इस टेबलेट को लेने से साइड इफेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं अनवांटेड 72 टैबलेट के बारे में। यह भी मैनकाइंड कंपनी द्वारा बनाई जाती है।
और इसके ड्रग नेम की बात करें तो इसके अंदर साल्ट कॉम्पोजिशन लिवोनोरजेस्ट्रेल होता है। और इसके यूज़ की बात करें तो इस अनप्रोटेक्टेड सेक्स के लिए use किया जाता है, यानी कि असुरक्षित संबंध होता है जो उसके लिए इस टैबलेट को use करते हैं। इसके डोज की बात करें तो इस टैबलेट को असुरक्षित संबंध के बाद एक गोली को लिया जाता है जो कि बहत्तर घंटों तक काम करती है यह टैबलेट। इस गोली को बहत्तर घंटों के पहले लेना होता है तो उससे pregnancy नहीं रुक पाती है इस टैबलेट को लेने से, बहत्तर घंटों के पहले लेने से। तो इस टैबलेट के भी कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे कि nausea, vomiting, fatigue, stomach stomach pain या फिर हेडेक, इस प्रकार की समस्या इस टैबलेट को लेने से देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट टैबलेट की बात करते हैं mala d tablet या फिर माला एन टैबलेट। इनके ड्रग नेम की बात करें तो इन टैबलेट्स के अंदर लिवोनोरजेस्ट्रेल होता है, एथिनाइलोस्ट्रोडेल होता है इसके अंदर। और इसके use की बात करें तो इरेगुलर पीरियड यानी कि अनियमित मासिक धर्म होते हैं, उस कंडीशन में इस टैबलेट को दिया जाता है, या फिर अनवांटेड pregnancy यानी कि अनचाहा गर्भधारण के लिए इस टैबलेट को दिया जाता है। इस टैबलेट की डोज की बात कर रहे हैं तो स्टार्ट आफ्टर फाइव डे और मेंस्ट्रुएशन यानी कि मासिक धर्म के पाँच दिन बाद यह टैबलेट चालू की जाती है। और एक गोली को रोज़ इक्कीस दिनों तक लेना होता है। और एक आयरन की गोली होती है इसके अंदर, इक्कीस दिन के बाद रोज़ एक गोली आयरन की लेना हो, लेना है सात दिनों तक। इस प्रकार से इस टैबलेट के use करते हैं। इस टैबलेट की डोज यह होती है। इस टैबलेट को लेने से साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं, जैसा कि डिसरिपीटेड मेंस्ट्रुअल साइकिल यानी कि मासिक धर्म बिगड़ जाना, इस प्रकार की समस्या इस टैबलेट को लेने से देखने को मिल सकती है। हाई ब्लड प्रेशर की समस्या देखने को मिल सकती है, वोमिटिंग हो सकती है, एक्ने हो सकते हैं यानी कि मुहासे हो सकते हैं चेहरे पर, स्टमक पेन हो सकता है। इस प्रकार की इस समस्या इस टैबलेट को लेने से दिखाई दे देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट टैबलेट की बात करते हैं अनवांटेड ट्वेंटी वन टैबलेट। इस टैबलेट की ड्रग नेम की बात करें तो इसके अंदर लिवोनोरजेस्ट्रेल होता है, इथाइनोलेस्ट्राडियोल होता है इसके अंदर। और इसके use की बात करें तो इस टैबलेट को भी इरेगुलर पीरियड में दिया जाता है या फिर अनवांटेड pregnancy के समय भी इस टैबलेट को दिया जाता है। इस टैबलेट के डोज की बात करें तो इस टैबलेट को मासिक धर्म के एक दिन बाद चालू करना होता है और यह टैबलेट एक गोली रोज़ 21 दिनों तक लेना होता है। इस प्रकार से इस टैबलेट का use किया जाता है। इस टैबलेट को लेने से कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी देखने को मिल सकते हैं, जैसा कि डिसरिपीटेड मेंस्ट्रुअल साइकिल यानी कि मासिक धर्म बिगड़ जाना, हाई ब्लड प्रेशर की समस्या हो जाना, वोमिटिंग होना, एक्ने होना, स्टमक पेन होना, इस प्रकार की समस्या इस टैबलेट को लेने को लेने से देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट टैबलेट की बात करते हैं ओवरऑल एल टैबलेट। यह फाइजर कंपनी द्वारा बनाई जाती है और इस टैबलेट के अंदर भी लिवोनोरजेस्ट्रेल होता है और इथाइनोलेस्ट्रेडियल होता है इसके अंदर भी। और इसके use की बात करें तो इसको इरेगुलर पीरियड में दिया जाता है या फिर अनवांटेड pregnancy के समय भी इस टैबलेट का use किया जाता है, यानी कि अनचाहा गर्भ धारण के लिए भी इस टैबलेट का use करते हैं। इस टैबलेट की डोज की बात करें तो इस टैबलेट को मासिक धर्म के पाँच दिन बाद चालू करना होता है और एक गोली रोज़ 21 दिनों तक इस टैबलेट को लिया जाता है। इस प्रकार से इसका use करते हैं। इस टैबलेट को लेने से भी कुछ साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं, जैसा कि disrupted menstrual cycle, high blood pressure की समस्या देखने को मिल सकती है, वॉमिटिंग हो सकती है, एक्ने हो सकते हैं या फिर स्टमक पेन हो सकता है। इस प्रकार के इस प्रकार से इस टैबलेट को लेने से यह सारी समस्याएं दिखाई देख देखने को मिल सकती हैं। तो दोस्तों, यह सारी जो हमने आपको बता दी हैं सभी गर्भ निरोधक टैबलेट हैं। इन टैबलेट्स को इस प्रकार से आप use कर सकते हैं और किसी भी मेडिसिन को खुद से use ना करें, सभी मेडिसिन को डॉक्टर की सलाह अनुसार ही use करना चाहिए। तो दोस्तों, यह थी आज की वीडियो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। मेडिसिन से रिलेटेड वीडियोज़ हमारे चैनल पर आपको देखने को मिलती हैं। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।